हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मेरे पास है बाजाज एन एस वन सिक्सटी, ये दो साल का बाइक है और हम देखेंगे दो साल के बाद इसका क्या चेंज हुआ है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, इसका पूरा रिव्यू देख लेते हैं। दोस्तों आज हम ownership और दो साल का experience review देंगे Bajaj Pulsar N S one sixty B S six F I पर। इसका क्लच है वेट मल्टीप्लेट, ट्रांसमिशन है मैनुअल, गियर बॉक्स है फाइव स्पीड, बॉडी टाइप है स्पोर्ट्स बाइक। इसका टॉप स्पीड है 120 के M P H, ex showroom price है 1.06 lakh in Delhi, maximum power है 17.2 पी एस 9000 आर पी एम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 14.6 एन एम 7250 आर पी एम पर और ये अभी तक that means दो साल के बाद भी ये माइलेज देता है 40 किमी ओवरऑल रोड्स। दोस्तों चलिए देख लेते हैं पूरा रिव्यू। दोस्तों पहले देख लेते हैं ये बाइक दो साल में अभी तक कितना रन हुआ है। ये अभी तक रन हुआ है 17,332 किमी। आप देख लीजिए। इस बाइक का डिज़ाइन तो बहुत ही अच्छा है और ये अभी तक स्क्रैच का कोई दाग नहीं हुआ है। कलर भी नया जैसा है दो साल के बाद। अगर रेयर टायर को देखा जाए, देखा तो रेयर टायर अच्छा कंडीशन में है और ग्रिप भी अच्छा है अभी तक दो साल के बाद भी। इस बाइक का इंजन बहुत ही अच्छा है, दो साल के बाद भी साउंड बहुत ही अच्छा है। दोस्तों अगर फ्रंट टायर को देखा जाए, फ्रंट टायर का कंडीशन भी बहुत ही अच्छा है। टायर का जो बीट है अभी तक अच्छा है। अगर बोला जाए तो ये वैल्यू फॉर मनी बाइक है। इस बाइक का फ्रंट सस्पेंशन का कंडीशन बहुत ही अच्छा है अभी तक। हेडलाइट और टैंक में कोई स्क्रैच का दाग अभी तक नहीं हुआ है और देखने में नया जैसे लग रहा है। दो साल के बाद भी ये नया जैसा बाइक है। मैं ownership और experience से बोल रहा हूँ, ये अभी तक माइलेज देता है 42 किमी इन ओवरऑल रोड्स। ये 160 सेगमेंट का बेस्ट बाइक है मेरे ख्याल से। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you for watching this video. If you like then please comment, like and share this video. Thank you.